ਸੋ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਸੈਗਮੈਂਟ ਵਿੱਚ। ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਹਰ ਸੈਟਰਡੇ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪਾ ਕੇ Rajni Sharma ਜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ, Bhagwat Puran ਵਿੱਚੋਂ ਕਥਾ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਕੰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਵਕੀ ਦੀ ਜੋ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕੰਸ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅੱਠਵਾਂ ਪੁੱਤਰ ਜੋ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਆਓ ਇਸੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਮੁੜ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੋੜਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕਿਹਾ ਕਰਨਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਜ ਕੀ ਰੈਲੇਵੈਂਸ ਹੈ, ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਆਓ ਹੋਰ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ Rajni Sharma ਜੀ ਨਾਲ। Welcome once again ਜੀ, welcome to the program.
Thank you.
So last time जो हमने बात की थी जी कि वो ग- अ, यमुना में से जाते हैं और अ, जाके अपने नंद जी के पास छोड़ आते हैं उनको।
जी।
तो अब अ, यहाँ पे कंस को जब पता लगता है तो वो कैसे रिएक्ट होता है, क्या होता है, इसके बारे में बताइए
हाँ जी। <laughs> हाँ जी, हाँ जी। Harpreet जी, मैं इसको थोड़ा सा अगर पिछला हम सम अप करें, हो सकता है कि कुछ दर्शक हमारे अभी आज जुड़ रहे हों।
जी ब्रीफली। एब्सोल्युटली। हम्म, हम्म,
तो ये राजा परीक्षित को कथा सुना रहे हैं शुकदेव मुनि, और राजा परीक्षित के सात दिनों में से भी, सात दिनों में से भी जैसे मैंने आपसे कहा पाँच दिन गुजर चुके हैं और अब उनका मन जो है वो पूरा एक तरह का श्रद्धा विश्वास का जन्म हो चुका है उनके हृदय में।
ठीक। हम्म, हम्म, हम्म। निकल गए हैं। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
उनका मन एकदम स्थिर हो गया, पवित्र हो गया, एकाग्र हो गया और उसके बाद अंतर्मुखी हो गया और श्रद्धा और विश्वास का जन्म हो गया।
राइट। राइट।
ऐसा हृदय जो है वो परमात्मा के प्रेम को अ, सुनने के लिए, परमात्मा के प्रेम को समझने के लिए, परमात्मा के प्रेम को अपने जीवन में, अपने हृदय में उतारने के लिए उपयुक्त है।
हम्म, हम्म। हम्म, ठीक।
वो ऐसा एक कहना चाहिए कि उपजाऊ भूमि उनका मन बन चुका है, उनका हृदय, कि जिसमें अब अ, अध्यात्म के कहना चाहिए कि बीज भी अ, लग गए।
हम्म, हम्म।
अब वो जो फसल है उसमें कोई देर नहीं है, हरा भरा जो फसल है वो लहराएगी।
हम्म। ठीक।
और अम, इसीलिए कहा कि जो है ये most important thing is to prepare the land, the ground work जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट, वो सबसे ज़रूरी है।
hmm, right. ज़रूरी है जी, बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म,
तो हमने देखा कि किस तरह से जो कंस है, कंस रूप है अहंकार का, कंस रूप है अभिमान का।
हम्म,
अगर हम जैसे अपने, अम, सभी प्राय सभी धर्मों में इन पांच विकारों की बात करते हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार को सबसे आखिर में और सबसे ऊपर रखते हैं, क्योंकि वो सबसे सूक्ष्म है, उसको जाने में सबसे ज़्यादा देर लगती है।
जी जी। हम्म, हम्म। राइट। हम्म,
और उसकी वजह ये है कि मनुष्य अपनी जो आइडेंटिटी है उसको इतना इम्पोर्टेंट मान लेता है कि उसका पूरा संसार उसके अपने अराउंड घूमता है।
हम्म, हम्म, उसी के आसपास। राइट।
मैं क्या हूँ, मैं ये देह हूँ, ये मेरा, ये मैं हूँ और ये फिर मेरे से जुड़े मेरे संबंधी हैं, ये मेरे से जुड़े मेरे सामान, सामान हैं, मित्र हैं, रिलेशनशिप हैं, प्रॉपर्टी है ये मेरी।
हम्म हम्म। जी। मित्र हैं। हम्म हम्म हम्म। राइट।
और इसके अलावा फिर यहाँ ख़त्म नहीं होता, क्योंकि इन विकारों को अगर हम यहाँ पर ख़त्म भी कर लें, लोभ को भी, मोह को भी, सबको भी, अहंकार को भी, पर अंत में मैं तो बचता ही है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म बिल्कुल।
और वो मैं जो है वो अपने को मरने से पहले, मरने से बचाने के लिए हर उपाय खोजता है।
ठीक।
और ये मैं जो है बड़े आराम से विलीन हो जाती है जब हृदय में परमात्मा का प्राकट्य होता है।
हम्म हम्म। ठीक।
तो ऐसी दिव्य कथा ये भगवान कृष्ण के जन्म की है।
हम्म हम्म। राइट।
तो अगर हम इनको इस रेफरेंस में समझेंगे तो everything will fall into place, कि ये सभी जो कथाएं हैं वो बिल्कुल हमें समझ में आने लगेंगी कि ये जो हैं कोई कपोल कल्पित कहानियां नहीं हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी।
ये पाँच हजार साल पहले भगवान कृष्ण आए यहाँ, उससे पहले भगवान राम आए, सनातन धर्म ऐसा मानता है।
हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म
और आज तो हमें वो हिस्ट्री भी मिलने लग गई है, जो उस वक्त में जब उन्होंने लीला करी उस वक्त के जो मंदिर हैं वो है, तो कई हमें जो हैं वो चीज़ें मिलती हैं।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
लेकिन सवाल ये है कि अगर हिस्ट्री है और हमने ये पूरे तरीके से मान भी लिया कि ऐसा हुआ, तो भी it is an event in the history और फिर उसका आज की लाइफ में रेलिवेंस नहीं रह जाएगा।
हम्म हम्म। राइट।
लेकिन ये हिस्टोरिकल के साथ साथ, ऐतिहासिकता के साथ साथ पूरी आध्यात्मिकता है।
हम्म हम्म हम्म। आध्यात्मिक। हम्म।
और आध्यात्मिकता भी कैसी कि वही मन वही हृदय लेकर मनुष्य पैदा होता है।
हम्म हम्म हम्म।
और ये बात कथा है मन की, ये कथा है हृदय की, ये कथा है उस यात्रा की कि मन से कैसे हृदय तक पहुंचना है और हृदय में कैसे उस विराट के प्रेम का जन्म हो, उसकी ये कथा है।
ठीक। हम्म अच्छा, ये प्रेम से मुझे याद आया, एक टॉपिक में हमने कुछ डिस्कशन की थी और आपने शायद कहा था कि भगवान भी जो हैं वो प्रेम प्रकट नहीं कर सकते किसी के हृदय में। तो अगले हफ्ते शायद हम भूल गए, तो हमारे कॉलर की कॉल आई जी, आपने ये जो बात की थी अब ये इसको थोड़ा सा एलाबरेट करके बात कीजिए। सो उसी को आपने अभी प्रेम किया तो मुझे याद आ गया प्रेम से, तो उसके बारे में बताइए कि ये जो आपने कहा था उस किस, on what grounds did you say this?
<laughs> जी। Okay, Okay, yes Harpreet ji, मुझे ध्यान है कि one of the episodes I mentioned कि भगवान, ये सिर्फ एक ये चीज़ है जो भगवान के लिए भी असंभव है कि वो अपने लिए किसी के हृदय में प्रेम पैदा नहीं कर सकते अपने प्रति।
ji. hmm hmm hmm. जी। हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म
तो फिर अगर हम ये सोचें कि अगर जो काम भगवान भी नहीं कर सकते तो फिर वो काम कैसे होगा, हृदय में कैसे प्रकट होगा?
राइट। बिल्कुल। हम्म हम्म
क्योंकि हम तो केवल एक ही चीज़ जानते हैं कि अगर हम हमारे ऊपर किसी भी तरह का कोई जोर नहीं चलता है तो हम केवल भगवान से प्रार्थना करते हैं, और अगर ये भगवान के बस में नहीं है तो हमारी तो प्रार्थना भी विफल हो जाएगी।
हम्म जी। तो फिर किसके पास जाएँगे? बिल्कुल बिल्कुल।
तो होता क्या है कि जिस वक्त हम भगवान से सच्चे मन से प्रार्थना करते हैं तो भगवान हम पर कृपा करते हैं।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
कृपा किस रूप में करते हैं कि वो हमारी मुलाकात किसी ऐसे व्यक्ति से करवाते हैं, किसी संत से, किसी सज्जन से, किसी ऐसे व्यक्ति से जिसने जिसका हृदय पहले से ही परमात्मा के प्रेम में ओतप्रोत, तो उससे वो हमारी जो है मुलाकात करवाते हैं और फिर उनके सत्संग से, भगवान की ये दिव्य कथाएं सुनने से अपने आप हृदय में प्रेम प्रकट होता है।
हम्म। हम्म जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
अब आप देखें कि ये जो राजा परीक्षित हैं, ये तो पशुओं का वध करके आ रहे हैं।
जी। हम्म हम्म हम्म।
जिस दिन इनको ये श्राप मिला है, ऋषि का अपमान किया इन्होंने, पशुओं का वध किया, श्राप के रूप में इनको ये मृत्यु मिली है।
जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
और उस वक्त जब इनका मिलन हुआ है शुकदेव मुनि से, तो फिर अपने आप धीरे-धीरे उनका हृदय स्थिर हुआ और फिर जैसे मैंने आपको बताया है, स्थूल मन जो है वो सूक्ष्म होता चला गया और अब उसमें श्रद्धा और प्रेम का जन्म हो चुका है।
हम्म। जी। हम्म।
तो ये भगवान का मिस्टीरियस वे ऑफ वर्किंग है।
हम्म हम्म।
वो खुद तो ये कार्य नहीं कर सकते, लेकिन अपनी कृपा के रूप में किसी संत से, किसी महात्मा से, किसी ऐसे सज्जन व्यक्ति से मिलवाते हैं कि आपको सत्संग सुनने को मिलता है। और उस व्यक्ति से जिसका हृदय में भगवान का प्रेम भरा हुआ है, जब आपसे वो ये बात कहते हैं तो वो हृदय को बड़ी प्रभावित करती हैं, क्योंकि वो सत्य से निकली हुई हैं।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म हम्म। ठीक।
तो इसलिए
या अगेन फिर वही बात आ गई कि कान ऐसे पकड़ो या ऐसे पकड़ो, किया तो भगवान ने किया ये, चाहे किसी को मिलवाया या आप किया, बहरहाल। सो
जी, भगवान के अलावा यहाँ कुछ है ही नहीं।
है ही नहीं है, बिल्कुल एब्सोल्युटली जी।
जी, ji.
So everything falls into that ji.
जी।
सो आगे क्या होता है जी फिर?
जी, तो हमने देखा पिछली बार कि किस तरह से भगवान का जन्म होते ही सब बंधन खुल गए वसुदेव जी के, और कारावास के सब दरवाजे खुल गए।
हम्म। जी। हम्म हम्म
उन्होंने भगवान को उस टोकरी में रखा और उनको वो लेके यमुना को पार करते हुए गोकुल में नंद के यहाँ, नंद बाब जो हैं नंदराज, वो गोकुल के जो हैं वो मुखिया थे गोकुल शहर के।
हम्म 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 ठीक। हम्म
तो उन्होंने उनके यहाँ पर बहुत समय से कोई उनके घर पे संतान नहीं थी।
नहीं थे जी।
जी, तो उसी रात जैसे मैंने आपको पिछली बार कहा था कि भगवान ने अपने प्राकट्य से पहले योग माया से कहा था कि जिस वक्त मैं जन्म लूँगा तुम भी जन्म लेना यशोदा के गर्भ से।
हम्म हम्म जन्म हो। हम्म ठीक है।
तो उसी रात योग माया का जन्म हुआ
हम्म हम्म
उसके यशोदा के गर्भ से, लेकिन इससे पहले कि वो देखें अभी कि ये पुत्र है या पुत्री, योग माया के प्रभाव से जो है अचेत हो गई यशोदा, और वसुदेव जी वहाँ पर पहुँच गए और उन्होंने योग माया को अपनी उस टोकरी में रखा और उस छोटे से बच्चे को वहाँ पर लिटा दिया यशोदा के।
हम्म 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 जी। जी। हम्म जी।
यशोदा उस वक्त पीठ किए करवट लेके लेटी हुई थी, उन्होंने जो है भगवान कृष्ण को वहाँ पर लिटा दिया।
जी। हम्म हम्म
बड़ा सुंदर प्रसंग है ये।
हम्म हम्म
कहते हैं कि जब भगवान के आप सन्मुख होते हैं तो उनकी कृपा आप पे बरसती है।
हम्म हम्म
यशोदा तो यहाँ भगवान से पीठ किए हुए बैठी हैं और भगवान जो हैं वो उनको वहाँ पर उनका प्राकट्य हुआ है।
हम्म जी।
तो एक दूसरी ही वहाँ पर दासी है, या शायद नंद की बहन है सुनंदा, उन्होंने देखा इनको भगवान कृष्ण को और वो तेजी से दौड़ती हुई नंद बाबा के पास गई, जो कि उस वक्त अपनी गौशाला में अपने गौओं की जो है सेवा कर रहे थे, और उनको बताया कि किस तरह से भगवान कृष्ण का अवतार हुआ है।
हम्म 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 ठीक। हम्म हम्म ठीक। अवतार हुआ है। बहुत खूब जी, लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, वापस आके और बातचीत करते हैं इस ब्रेक के बाद।
<laughs>
ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਜ਼ੇ ਦੇ ਬੋਝ ਹੇਠ ਦੱਬੇ ਹੋ? ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਕੀ ਕਰੋ?
ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਲਾਈਫ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾੜਾ ਅਸਰ ਪਾ ਸਕਦੀਆਂ ਹਨ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਮੁਸ਼ਕਲ 'ਚ ਹੋ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ।
ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਜ਼ੇ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਘਟਾ ਕੇ ਰਹਿੰਦੀ ਰਕਮ ਨੂੰ ਇੰਟਰਸਟ ਫ੍ਰੀ ਕਿਸ਼ਤਾਂ 'ਚ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ।
ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਜ਼ੇ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਕਰਾ ਕੇ ਨਵੀਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜੀਣ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ।
1-866-790-8984 ਬਿਜ਼ਨਸ ਸੋਲੂਸ਼ਨਸ ਤੁਹਾਡੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਥੀ।
Bhagwat Puran ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਕਥਾ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਸ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ Rajni Sharma ਜੀ ਤੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਗੇ ਕੀ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਕੁਝ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿੱਖਣਾ ਹੈ। जी रजनी जी, सो उसके बाद फिर क्या होता है जी?
जी, तो गोकुल में उस बच्चे कृष्ण को उन्होंने वहाँ पर लिटा दिया यशोदा के साथ, और वहाँ से योग माया को उन्होंने उठाया और वो उसी तरह से यमुना को पार करते हुए वापस आ गए।
हम्म जी। हम्म आ गए जी।
जैसे ही आए तो कारागार, कारागार के जो द्वार हैं वो अपने आप बंद हो गए, उनके बंधन सब वापस आ गए और वो उसी अवस्था में जिसमें पहले थे रहे और बाहर किसी को कुछ भी पता नहीं चला।
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म
अब हरप्रीत जी, ये जो चीज़ है ये इसका भी बड़ा आध्यात्मिक पक्ष है। आप ये देखें कि जिस वक्त भगवान का जन्म हुआ, हृदय में वो प्रेम प्रकट हुआ तो सब बंधन खुल गए।
हम्म जी। राइट।
अब फिर से माया आई साथ तो बंधन, बंधन वापस, वापस हो गए।
जी, और फिर बंद हो गए, बंधन दोबारा से आ गए, ठीक, राइट।
तो कभी-कभी हम इस बात को इस तरीके से भी लें कि समटाइम्स हम सभी लोग अध्यात्म के बारे में सोचते हैं, ये मनुष्य की अपनी प्रकृति है, ये बातें आती ही हैं मन के अंदर, what is this life is all about.
हम्म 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 जी। हम्म हम्म Right.
और कभी-कभी हमें ऐसे लगता भी है for the time being like everything is just crystal clear, और उसके बाद फिर थोड़ी देर में सब भूल के हम फिर वापस जो है
hmm बिल्कुल जी and that spur of a moment is when you go to funeral home वहाँ पे जाके ज़रूर एक बार याद आता है कि ये क्या है क्या है?
जी।
और वहाँ पे मन में बहुत सारी आवाज़ें भी उठती हैं और बहुत सारी सोच आती है। लेकिन अगेन जब आप वापस आके रोज़मर्रा ज़िंदगी में उलझ जाते हैं तो फिर वही चीज़ नॉर्मल शुरू हो जाती है।
जी जी, वो क्षणिक वैराग्य जो होता है वो उस वक्त ऐसा लगता है कि एवरीथिंग is clear और और मनुष्य अपने मन के अंदर उस वक्त ये कई बार अपने से प्रॉमिस भी करता है, I am not going to do it, you know कि मैं अब अपना ज़्यादा वक्त निकालूंगा।
हम्म हम्म। राइट ट्रांजिएंट या hmm. right
ये क्या है जीवन की भाग दौड़, इतनी इतनी तेजी, इतनी आपाधापी, कहाँ पर भी पहुँच के क्या तुम पद लोगे, मान लोगे, प्रतिष्ठा लोगे, अगर अंत ये है तो।
हम्म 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 राइट राइट
और वो आज नहीं कल आने वाला है, मत पता नहीं किसका कितना समय है।
हम्म बिल्कुल।
तो इस अमूल्य जीवन को उन चीज़ों के लिए नष्ट करना जो मृत्यु के एक झटके में ख़त्म हो जाती हैं।
हम्म।
तो उस वक्त तो ये बुद्धिमानी आती है, पर फिर हम वही योग माया <laughs> और हम दोबारा से जीवन की दौड़ में लग जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। उसमें फिर फंस जाते हैं। बिल्कुल। एब्सोल्युटली लेकिन वही बात है जी कि ये एक ह- स- हकीकत है।
जी।
अब जीवन की दौड़ जो है उसमें जैसे माहौल में हम रहते हैं ये भी नहीं हो सकता कि त्याग करके आप पीछे हट जाएं। उसमें रहते हुए कैसे आपने एक एनवायरनमेंट क्रिएट करना है जिसके अंदर आप काम भी कर रहे हैं पर साथ साथ में जो आपने बात की ना शांति की जो बात की है मन स्थिरता की बात की है कैसे उस मन को स्थिरता की तरफ लाना है। और ये मेरे ख्याल से कोई अ, बहुत मुश्किल नहीं है जैसे आपने जीवन मुक्ति की बात की है। रहते हुए अब जो कहते हैं ना जी जो फूल है इसका अ, कमल का फूल जो है वो आसपास जो है गंध होता है लेकिन उसके बावजूद वो अपना एक अलग विलक्षणता उसकी जो है नज़र आती है।
कमल का जी। जी।
सो सिमिलरली लाइफ में अगर हम ये सारी चीज़ करते हुए if you are not attach to the outcome as we discuss in Bhagavad Gita also I think things can go on.
ji.
So ज़रूरत नहीं है कुछ त्यागने की, आप बस जहाँ पे भी हैं आप ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर लीजिए जिसके अंदर आप रहते हुए जो भी है उसको स्वीकार करते हुए अपने जीवन की जो है ये ये घड़ियाँ इसको आगे लेते जाएं।
जी। <laughs> जी, जी।
हम्म
ये बहुत सही आपने कहा कि जीवन से भागना नहीं और संसार से भाग के जाएंगे कहाँ?
राइट। कहाँ जाना, बिल्कुल।
जी, जहाँ जाएंगे संसार तो हमारे मन का है।
और यहाँ तो हिमालयस भी नहीं है जी, कहाँ पे जाएंगे?
<laughs> जी, तो Harpreet जी फिर जब जिस वक्त ये योग माया को लेके आए हैं और वो बच्ची ने अ, अपना क्रंदन किया है, तो पहरेदार उसी वक्त उठ के भागते हुए आए और उनको पता चला कि बच्चे का जन्म हो गया और क्योंकि ये आठवां गर्भ है तो सभी लोग बहुत सतर्क थे।
हम्म हम्म, जी। हम्म हम्म।
उन्होंने एकदम से कंस को सूचना दी कि बच्चे का जन्म हो गया।
हम्म
रात्रि का समय था, कंस तो भागता हुआ वहाँ पर पहुंचा कारावास में।
हम्म। हम्म
उस बार हर बार अनुनय विनय जो है वो करती थी देवकी अपने भाई से कि शायद इसके मन में, हृदय में दया आ गई, लेकिन इस बार तो उनके दिमाग में या उनके हृदय में आशा की किरण थी, क्योंकि उनको लगा कि पुत्र उत्पन्न हर बार उनके होते थे, पर ये तो कन्या है, इसको देख के तो कंस का हृदय जरूर ही पसीज जाएगा।
हम्म हम्म हम्म।
तो उन्होंने कंस को बहुत विनती करी कि कंस देखो, ये पुत्र भी नहीं है, ये तो छोटी सी कन्या है, ऐसी सुकुमारी कन्या तुम्हारा क्या बिगाड़ेगी।
हम्म। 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 हम्म
तो कंस ने भी सोचा एक क्षण भर को ही, लेकिन उसके मन में एकदम से आया, ये जो अबला नारी है जो पैदा हुई है अभी, ये अबला कब सबला बन जाएगी मुझे पता नहीं, तो मैं इस तरह का चांस नहीं लेता।
क्षण हम्म। हम्म। हम्म हम्म राइट जी।
और उसने उसको कहने के बावजूद भी देवकी के उस बच्ची को उसकी गोद में से छीन लिया।
हम्म
इससे पहले कि कंस जिस वक्त तरह से उसके सभी बच्चों की हत्या, उन्होंने क्या करते थे कि वो एक बच्चे को लेके ज़ोर से दीवार पर पत्थर चट्टान के ऊपर एक पटक देते थे, जिससे कि बच्चे की मृत्यु हो जाती थी।
हम्म हम्म जी।
इस बार भी उन्होंने ऐसा ही करना चाहा, लेकिन वो तो इससे पहले कि उसको वो पटकते, वो तो जो बच्ची है उनके हाथ से छूट के और सीधी आसमान में चली गई और आकाश में जाके उन्होंने अपना अष्टभुज रूप एक देवी का प्रकट किया और बड़े जोर का अट्टहास किया और करते हुए कंस से कहने लगी कि मूर्ख,
हम्म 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 हम्म
तू जिस बच्चे के बारे में सोच रहा है और जिसका वध करना चाहता है उसका जन्म तो पहले ही कहीं हो चुका है, तू अब अपनी मृत्यु के लिए तैयार हो जा।
हम्म हम्म
और ऐसा कह के जैसे कि आकाश में एक बिजली सी चमकती है, वो आकाशवाणी हुई और फिर वो लोप हो गई।
हम्म हम्म
हम इसके भी आध्यात्मिक अर्थ को देखें कि जैसे ही माया हाथ में आई है कंस के, तो वो छूट गई।
हम्म हम्म जी।
माया कब किसी के हाथ में आई है?
बिल्कुल बिल्कुल रहती नहीं।
अंत में हाथ हमारे खाली ही रह जाते हैं।
हम्म हम्म
इस संसार में हम कितना ही कुछ बटोरते रहें।
राइट।
तो जिस वक्त कंस को ये पता चला कि उसके जो मृत्यु का कारण है वो तो कहीं और जन्म ले चुका है, बड़ा उसके मन में एक आत्मग्लानि हुई देवी के उस दर्शनों के बाद भी कि ये क्या किया मैंने, अपने बहन और अपने जो हैं उनके पति के साथ मैंने इस तरह का दुर्व्यवहार किया और इस तरह से उनके बच्चों की हत्या की।
हम्म जी। हम्म जी। हम्म ठीक नहीं किया। हम्म हम्म
कितना उनके अपने आप ही उनके मन के अंदर एक बहुत ज़्यादा जिसे कहना चाहिए पश्चाताप, उसका जन्म हुआ और उन्होंने अपने बहन से और वसुदेव जी से बहुत क्षमा मांगी और फिर उनको उपदेश सा भी देने लगा कि देखो शायद इन बच्चों की इस तरह से ही मुक्ति होनी थी, शायद मेरे हाथ से ही होनी थी, ये आत्मा तो अजर अमर है, ये तो शरीर है, चलो मृत्यु लोक में आने से पहले ही उनकी यात्रा, इस तरह की बहुत सारी बातें नैतिकता की समझाने बुझाने की उनको कोशिश की और बार बार वो क्षमा प्रार्थना उनसे करने लगा,
हम्म जी। हम्म जी। हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। बातें करने लगे। राइट और ये होता है जी आज भी अगर हम कई बार कुछ गलत करते हैं तो कई बार you look into it you जस्टिफाई करने के लिए आप कुछ ना कुछ बातें करते हैं और अपने आप को कुछ ना कुछ सहानुभूति ज़रूर देते हैं।
उसको जस्टिफाई करने के। जी जी जी।
हम्म,
तो उन्होंने जब इस तरह से किया तो देवकी और वसुदेव जो हैं वो दोनों ही, हरप्रीत जी जो वसुदेव हैं इनको हम समझें कि he is the personification of pure सत्वगुण, और जो देवकी हैं वो है निष्काम बुद्धि।
जी। हम्म। जी।
तो सत्वगुण जहाँ पर है, जिस देह में सत्वगुण से विशुद्ध सत्वगुण से संपन्न जो देह है और निष्काम बुद्धि है, वहां पर भगवान का जन्म होता है।
हम्म जी। हम्म।
तो ऐसा जो उनका मन था, जिस वक्त कंस ने उनसे प्रार्थना की, पश्चाताप किया, माफ़ी मांगी, तो उन्होंने उसी वक्त उसको माफ़ कर दिया।
राइट। हम्म
उन्होंने फिर उनके बंधनों को मुक्त करके उनको कारावास से मुक्त कर दिया।
हम्म जी।
लेकिन जैसे हम हमने अभी बात करी और आपने कहा कि ये बड़ा क्षणिक सा होता है।
हम्म। जी जी।
अब देवकी और वसुदेव तो इसमें से हट गए क्योंकि आठ जो हैं उनके बालकों की जो है हत्या हो चुकी थी।
हम्म
लेकिन कंस जिस वक्त वापस अपने महल में आए हैं और वो बाकी के जो उनके मंत्री जिनके वो अराउंड जिनके वो लोग थे, वो तो कंस से भी दुष्ट थे।
हम्म जी। हम्म।
उन्होंने कहा कि अगर तुमसे योग माया ने कहा कि उस बच्चे का जन्म हो चुका है कहीं, तो वो जन्म अभी ही कभी हुआ होगा, तो हम ऐसा करते हैं कि आसपास पता करवाते हैं और जितने भी नवजात शिशु हैं उनका वध करते हैं, क्योंकि कंस को, और फिर क्योंकि वो मंत्री थे, हमेशा उनसे, उन कंस से उनको लाभ मिलता था, तो उसकी प्रशंसा करने करते हुए कहने लगे कि आप जैसे वीर और प्रतापी राजा हमको दोबारा कहाँ मिलेंगे, तो हम नहीं इस तरह से ये सोच सकते कि कोई भी आपकी मृत्यु का कारण बने।
हम्म। हम्म। उनका मृत्यु कर देता जी। राइट। हम्म हम्म। सही बात है जी और वही बात है कि पोजीशन पे जब कोई होता है आज भी वही चीज़ देखी जाती है कि चाहे कुछ ठीक करना भी चाहे आस-पास के कई बार जो लोग होते हैं अपने आप को इन कोर्स जो सज्जन मित्र रखवाते हैं उनका भी इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा पड़ जाता है।
जी। जी।
दूसरी तरफ जैसे आप ये बात कर रहे हैं ना जी मैं सोच रहा था मन में कि कैसे टेक्नोलॉजी का इम्पैक्ट पड़ता है। मैं याद आ रहा था मुझे कि ये सारा कुछ जब ड्रामे की ज़रिए दिखाता जा रहा था भारत में सीरियल्स के राही महाभारत में ये सब कुछ दिखाया गया।
हाँ जी, महाभारत में, जी हाँ, हाँ जी जी
तो उसका अभी भी मेरे क्षण सा वो मुझे याद आ रहा था कि वो टोकरी में लेके जा रहे हैं और वहाँ पर कंस जो बनाया। तो आज ज़रूरत भी ऐसी है कि ऐसे वीडियो ऑडियो विजुअल के ज़रिए ये जो हमारा इतिहास है इसको बच्चों तक पहुँचाया जाए।
जी। Harpreet जी, एक्चुअली बहुत खूबसूरत ये फिल्म्स बनी हैं, कार्टून फिल्म्स भी बनी हैं, जिसमें कि ये बेबी कृष्णा नाम से एक फिल्म बनी है और महाभारत की इस तरह की बड़े सुंदर जो हैं कथाएं हैं।
हम्म, हम्म। जी जी। राइट। राइट। हाँ हाँ हाँ। ठीक।
अगर हम अपने बच्चों को जोड़ें, और फिर बच्चों को कब जोड़ेंगे?
जी।
जब हम उन कथाओं को मान देंगे, जब हम उनके डीपर मीनिंग्स को समझेंगे, जब हम उस जो है चेरिश्ड विजडम को समझेंगे, हम उस संस्कृति को सहेज के रखेंगे, क्योंकि वो संस्कृति ही है जो हमें इस जीवन को जीने का मार्ग दिखा के at the end of the day प्रसन्नता, शांति, खुशी और सबसे बड़ी बात हमारी जो आध्यात्मिक उन्नति है उसमें मदद करेगी।
एब्सोल्युटली। इंटरेस्ट कुछ होगा। बिल्कुल। हम्म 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 राइट। बिल्कुल। बिल्कुल जी, बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे पास आके तैयारी करके ये बातें करते हैं और हमें आध्यात्मिकता के साथ जोड़ते हैं और हमारी संस्कृति जो है जिसके ऊपर हमें बड़ा गर्व है, लेकिन हमें मालूम नहीं है कि उसके अंदर क्या ये आध्यात्मिक पक्ष है, इसको आप टच करते हैं।
जी, thank you.
Thank you for your time. ਇਸ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਫੀਡਬੈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣਾ 604 603 7555 ਜਾਂ ਫਿਰ ਈਮੇਲ ਜ਼ਰੀਏ ਵੀ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ Harpreet Singh show at Gmail dot com. Rajni Sharma ji ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ 6045949806 ਤੇ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ, ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਤਦ ਤੱਕ ਗੁੱਡ ਬਾਏ।